हेलो एवरीवन, आज डेट है 14 ऑफ जनवरी 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट news को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहां पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Video को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि ओरंग नेशनल पार्क को आपको सबसे पहले जाकर के मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था सांभर लेक से रिलेटेड, तो सांभर लेक से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को अगर हम व्यू करें तो सबसे पहले जो उसका जो मैप है, तो हमारे इंडिया का जो राजस्थान स्टेट है, राजस्थान स्टेट के तीन डिस्ट्रिक्ट नागौर, अजमेर और जयपुर, इन तीन डिस्ट्रिक्ट के बीच में ये सांभर लेक एक्सटेंडेड है। हमारे इंडिया की लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक के रूप में सा-, सांभर लेक सिचुएटेड है। इसके अलावा अदर फैक्ट्स की अगर हम बात करें तो 1990s में इसको रामसर साइट के रूप में डिक्लेयर किया गया था अंडर रामसर कन्वेंशन। यहाँ पर बहुत ज़्यादा संख्या में, बहुत ज़्यादा नंबर्स में माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और 2019 में हमने यहाँ पर इंसिडेंट देखा था कि लगभग 22,000 के लगभग यहाँ पर जो बर्ड्स हैं उनकी डेथ हो गई थी। इसके अलावा एक अदर फैक्ट्स की अगर हम बात करें तो 2014-15 में मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने एक स्कीम स्टार्ट की थी, स्वदेश दर्शन स्कीम। इसमें ये इंपॉर्टेंट जो भी हमारे इंडिया की इंपॉर्टेंट साइट्स हैं उनको अलग-अलग सर्किट में इंक्लूड किया गया था ताकि स्पेसिफिक तरीके से कोई पर्सन अगर व्यू करना चाहता है, मान लो कोई पर्सन जो है वो सिर्फ डेजर्ट एरिया को ही व्यू करना चाहता है राजस्थान के, तो वहाँ के लिए एक सर्किट डेवलप किया गया। वहाँ के जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं उनको आपस में एक दूसरे से जोड़ करके जो भी कनेक्टिविटी है उसको इम्प्रूव किया गया और जो टूरिज्म सेक्टर है उसको ग्रो करने के लिए इससे इनडायरेक्टली हमारे इंडिया की जो इकोनॉमी है वो बूस्टअप होगी और जो लाइवलीहुड है लोगों का वो इंक्रीज होगा। तो इसीलिए ये जो सांभर सॉल्ट लेक है उसको डेजर्ट सर्किट के अंडर इंक्लूड किया गया था। तो ये हमने सांभर सॉल्ट लेक से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को व्यू किया। अब The Hindu का अगर हम डिस्कशन करें तो सबसे पहले फ्रंट पेज पर जो इंपॉर्टेंट news है वो रिलेटेड है। यहाँ पर जो आप इमेज देख रहे हो, ये पिक्चर देख रहे हो, वो रिलेटेड है आसाम में एक फेस्टिवल इस टाइम सेलिब्रेट किया जाता है और इसका नाम है माघ बिहू। ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है। अब ये हार्वेस्ट फेस्टिवल होते क्या हैं और क्या सिर्फ आसाम में ही इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है या फिर हमारे इंडिया के अदर पार्ट्स में भी इसको सेलिब्रेट किया जाता है। ये जो वर्ड है वो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो गया। इसके अलावा जो हमारा जीएस पेपर 1 है जिसमें आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसके लिए भी ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया। तो अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में इस टाइम बहुत सारे हार्वेस्ट फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं इंडिया के अदर अदर पार्ट्स में अलग-अलग नाम से। मैप के थ्रू आप इसको व्यू करोगे तो ये जो मैप है, ये जो पिक्चर है वो आपके साथ में शेयर कर दी जाएगी। जम्मू एंड कश्मीर में ये जो हार्वेस्ट फेस्टिवल जिसको हम मकर संक्रांति के नाम से, साउथ में पोंगल के नाम से, अगर आसाम की अगर हम बात करें तो उसको माघ बिहू के नाम से जानते हैं। तो इसमें क्या करते हैं कि फार्मर्स जो हैं अलग अलग इस टाइम जो क्रॉप्स है वो बना उगाई जाती हैं और जब क्रॉप जो है वो हार्वेस्टिंग टाइम में एक तरीके से पकने लग जाती हैं तो जो फार्मर्स हैं वो अपने गॉड का, अपना जो भी सुप्रीम पावर है उसका थैंक्स प्रोवाइड थैंक्स करते हैं इन फेस्टिवल्स के थ्रू। तो इन फेस्टिवल को जैसे जम्मू एंड कश्मीर में सिसुर संक्रांत के नाम से जानते हैं, हरियाणा, एच हिमाचल प्रदेश और पंजाब में इसको माघी या फिर लोहड़ी के नाम से जानते हैं, गुजरात और राजस्थान में इसको उत्तरायण के नाम से जानते हैं और गुजरात में इसी दिन इसी दिन जब इसको उत्तरायण के नाम से भी जानते हैं, मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं, इस दिन 1989 से इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है। उत्तर प्रदेश में इसको खिचड़ी के नाम से जानते हैं, बिहार और झारखंड में इसको मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं, आसाम में माघ बिहू के नाम से, महाराष्ट्र एंड एमपी में मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं। यहाँ पर कर्नाटका की अगर हम बात करें तो मकर संक्रमण के नाम से इसको जानते हैं, केरला में मकर विलक्कू के नाम से, तमिलनाडु में पोंगल, आंध्र प्रदेश में पेडा पडुयु, उड़ीसा में मकर संक्रांति, वेस्ट बंगाल में पोष संक्रांति। तो ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपको पता होना चाहिए कि कोई एक फेस्टिवल अगर इंडिया के एक पार्ट में सेलिब्रेट किया जाता है तो उसको अदर पार्ट में किस नाम से जाना जाता है। ये जो कंप्लीट पीडीएफ है वो हम टेलीग्राम चैनल पर आपको सेंड कर देंगे। Next important news the Hindu के फ्रंट पेज से। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो दिल्ली के गवर्नमेंट के कुछ डाटा आए हैं। उन्होंने बोला कि कोविड की वजह से अभी हमने देखा कि 97 लगभग हमारे दिल्ली वाले एरिया में 97 कोविड की वजह से डेथ हो गई। तो उसमें से अगर हम उन डाटा को एनालिसिस करें तो हमने ये देखा कि 97 में से 70 जो पर्सन थे वो अनवैक्सीनेटेड थे। उसमें से कुछ पर्सन जो बचे हुए जो पर्सन हैं जिनकी डेथ हुई उनमें से वन डोज ली हुई थी, मतलब कंप्लीटली जो वैक्सीनेटेड पर्सन है वो बहुत कम थे और उनके साथ में मतलब कंप्लीट वैक्सीनेटेड थे लेकिन उनको बहुत सारी डिजीज़ थी जिसकी वजह से ये डेथ वाले जो नंबर्स हैं वो देखने को मिले। इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि वैक्सीन जो है वो सभी को अप्लाई करनी चाहिए। इसकी वजह से जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है कोविड का वो काफ़ी कम एक तरीके से इशू क्रिएट कर रहा है। बहुत सारे पर्सन ऐसे हैं जो अच्छे से ठीक भी हो पा रहे हैं, उनको हॉस्पिटल हॉस्पिटलाइज होने की ज़रूरत भी नहीं पड़ रही, ना वेंटिलेटर ना किसी इसी तरीके की स्पेशल फोकस की ज़रूरत पड़ रही है। और जनरल एक तरीके से उनमें संक्रमण हुआ, उसके बाद में उनकी अगर इम्यूनिटी पावर अच्छी है तो वो उससे जल्द ही निकल गई। तो वैक्सीनेशन सभी पर्सनस को जिनके लिए भी वैक्सीनेशन अवेलेबल है उनको जाकर।
नहीं है कि आप इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए हमारी जो सोसाइटी है, हमारी जो पॉपुलेशन है, उसके जो भी राइट्स हैं उनको हम एनक्रोच करें। ये इंपॉर्टेंट वैसे अगर देखें economic development with social justice, ऐसे के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हो सकता है जिसको लेकर के ऐसे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पर कोविड से रिलेटेड ही आर्टिकल है कि पहले जो अर्बन एरियाज़ है वहाँ पर कोविड के केसेस इंक्रीज हो रहे थे और अब जो रूरल एरियाज़ है वहाँ पर भी ओमिक्रॉन की वेरिएंट के नए केसेस देखने को मिल गए हैं। Next important article page number six पर, एडिटोरियल पेज पर, यहाँ पर जो आर्टिकल है इसमें फर्स्ट आर्टिकल है, अभी हमने देखा कि जुडिशरी ने अपनी इंटरवीन किया है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी में जो इशू देखने को मिला था अभी, उसको एक तरीके से उस जो भी वो इशू हुआ उसकी प्रोब करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक कमेटी बनाई है, फाइव मेंबर कमेटी। इसके जो चेयरमैन हैं वो हमारे सुप्रीम कोर्ट की जो फॉर्मर जज इंदु मल्होत्रा है, उनको इसकी कमान दी गई है। तो सबसे पहले तो आपको इस कमेटी के बारे में पता होना चाहिए। क्वेश्चन इस तरीके से आ जाएगा कि इंदु मल्होत्रा कमेटी जो है वो किससे रिलेटेड थी, न्यूज़ में रही इंदु मल्होत्रा कमेटी प्रेजेंट टाइम में, तो वो किससे रिलेटेड थी, तो आपको पता होना चाहिए। दूसरा देखो, शुरुआत में अगर इसका थोड़ा सा हम बैकग्राउंड देखें तो जैसे ही ये इशू क्रिएट हुआ उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से और पंजाब गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से, दोनों ने कमेटी बनाई और इसकी जो भी इशू हुआ उसको जांच करने की, इंस्पेक्शन करने का आदेश दिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जब इसकी सुनवाई हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने ये माना कि जुडिशरी जब इसमें इंटरवेन करेगी तभी जाकर के इसमें शानदार रिजल्ट आ सकते हैं, क्योंकि पंजाब में जो गवर्नमेंट है वो अपनी तरफ से अपनी बात को रखने के लिए कि नहीं हमसे कोई गलती नहीं हुई, ये जो है वो इस प्रोसीजर को अपनाया नहीं गया जिसकी वजह से इशू देखने को मिला। दूसरी तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो हो सकता है कि पंजाब के ऊपर ब्लेम करने की कोशिश करे, और अभी हमें पता है कि हमारे जो फाइव स्टेट्स हैं जिसमें पंजाब भी इंक्लूड है, वहाँ पर जो लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन होने वाले हैं, तो हो सकता है कि इसकी वजह से जो पॉलिटिकल राइवलरी है वो इंक्रीज हो और कुछ इशू जो कॉन्फ्लिक्ट है वो देखने को मिले। इसीलिए जुडिशरी ने अपने हाथ में इस, इस ये जो, जो प्रोब है उसको अपने हाथ में लिया और ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। जुडिशरी जो है वो विदाउट एनी पार्शियलिटी इस ये जो भी इशू हुआ इसको रोल, इसको एक तरीके से इवोल्व करने का इसका जो भी रिजल्ट है वो आउटकम जो है वो काफ़ी शानदार रहेगा, जो सभी के लिए बेनिफिट भी होगा और ये जो इशू क्रिएट हुआ उसके भी जो लूप होल्स हैं उनको भी हम डिटेक्ट कर पाएंगे ताकि आने वाले टाइम में ऐसा कोई भी इशू सामने ना आए। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अभी हमने कल देखा था कि इसरो के नए चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं, इनका नाम है S Somanath. Vikram Sarabhai space centre की जो उनको हेडशिप दी गई है और अभी इससे पहले जो यहाँ के चेयरमैन थे उनका नाम था के सिवन। अब ये जो नए चेयरमैन बने हैं वो इसरो को किस तरीके से नए इनोवेशन देंगे। अभी हमने देखा कि ये जो नए चेयरमैन हैं उन्होंने G S L, G S L V mark third जो है उसको इनोवेट करने में, उसको डेवलप करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। अभी हमने देखा कि हमारे जो इसरो ऑर्गेनाइजेशन है उसके बहुत सारे इनिशिएटिव आना बाकी है। 2022 में बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव होंगे जिनके ऊपर इसरो ऑर्गेनाइजेशन जो है वर्क करेगा, जिसमें एक इम्पोर्टेंट वर्क है गगनयान। गगनयान मतलब जिसमें तीन शिफ्ट में तीन अलग-अलग स्पेस क्राफ्ट भेजे जाएंगे। दो स्पेस, स्पेस क्राफ्ट होंगे जिनमें कोई ह्यूमन नहीं होगा और जो थर्ड स्पेस क्राफ्ट होगा उसमें ह्यूमन के साथ में जाएंगे। और अगर ये सफल हो जाता है, इस तरीके का इनिशिएटिव हम लॉन्च करते हैं, तो इंडिया पूरे वर्ल्ड में फोर्थ नंबर पर आ जाएगा। इससे पहले थ्री कंट्रीज़ ने इस तरीके का इनिशिएटिव जो है वो और स्पेस में भेज रखा है। तो उन कंट्रीज़ के जो नेम है वो कल भी हमने डिस्कस किया था, कल के वीडियो में आप जाकर के उसको व्यू कर सकते हो और उनके नेम आपको बताने हैं कि कौन से तीन कंट्रीज़ हैं जिन्होंने ह्यूमन स्पेसक्राफ्ट जो है वो स्पेस में भेजे हैं। अब यहाँ पर ये जो एस सोमनाथ है उनका एक इनिशिएटिव और है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्राइवेटाइजेशन है उसको इसरो की तरफ इंक्लूड किया जाए। इससे क्या होगा, ज़्यादा मनी आएगा, मनी आएगा तो हम ज़्यादा रिसर्च में यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकेंगे, ये उनका मानना है। अब देखो ये तो आने वाले टाइम में हमें पता चलेगा कि किस किस एरिया में जो प्राइवेटाइजेशन है उसको इंक्रीज़ किया जाता है और उसके क्या रिजल्ट सामने आते हैं। अब यहाँ पर जब हमने इसरो की बात की, जो बेसिक फैक्ट्स है वो हमने कल व्यू कर लिए थे। आज अगर हम बात करें तो देखो इसरो जो है वो इनको इनको स्पार नाम से स्टार्ट हुआ था। 1969 में इनको स्पार जो ऑर्गेनाइजेशन था उसी को चेंज करके इसरो बना दिया गया। ओके, और 1972 में डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस बना और उसके बाद में जो इसरो है वो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंडर आने लगा। पहले ये डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर आता था। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो गई। अब हम बात करते हैं कि जब भी आप किसी कंट्री को व्यू करोगे, किसी कॉन्टिनेंट को व्यू करोगे, तो उसके जो भी rocket satellite centre, rocket launching centre है या फिर सैटेलाइट सेंटर जो है वो किसी भी कंट्री के या फिर किसी भी कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न पार्ट पे होते हैं। और ज़्यादातर हमने देखा कि वो जो इक्वेटोरियल वाला जो रीजन होता है वहाँ पर इस तरीके के सेंटर एस्टेब्लिश होते हैं। इसके पीछे कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ हमारी जनरल अवेयरनेस हमें होनी चाहिए कि इस तरीके का जो चीज़ें हैं वो क्यों होती हैं। इसको अगर हम यहाँ पर व्यू करें तो देखो हमारी अर्थ को लेकर के हमारी इमेजिनेशन तो ये है कि अर्थ गोल होगी, लेकिन रियल में जो अर्थ गोल नहीं है, अर्थ की जो शेप है वो इस तरीके की है। मतलब पोलर एरिया में जो अर्थ है वो फ्लैटन एरिया है और यहाँ पर जो इक्वेटर वाला एरिया है अर्थ का वो थोड़ा सा बल्ज है, मतलब थोड़ा सा एक्सपेंडेड है। ये सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए किसकी वजह से होता है, तो ये होता है एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेज लगता है। उस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जो हमारी अर्थ है वो इस तरीके से एक्सपेंड हो गई है। मीन्स जब भी कोई, हमें पता है कि जो अर्थ है वो अपनी एक्सिस के ऊपर रोटेट होती है और जब भी किस तरीके का ऑब्जेक्ट रेगुलर रोटेट होता रहता है, वेस्ट टू ईस्ट हमारी अर्थ जो है रोटेट होती रहती है, तो इसकी वजह से जो सेंटर है वहाँ से एक फोर्स लगता है, जिसकी वजह से जो एरिया है, जो सेंटर से फोर्स लगने की वजह से ये एरिया जो है वो एक्सपेंड हो गया है। अब ये तो हमें अर्थ का पता चल गया। अब सेंटर से जो हमारा इक्वेटर है, यहाँ पर मान लो कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो इसकी जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा है, ओके, और यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट है पोलर एरिया में उसकी डिस्टेंस कम होगी। तो हमें पता है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इससे रिलेट होता है, मतलब जितनी ज़्यादा डिस्टेंस ज़्यादा होगी वहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो काफ़ी कम लगेगा, और जहाँ पर डिस्टेंस कम होगी वहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा लगेगा। यहाँ पर कम लगेगा, यहाँ पर ज़्यादा लगेगा। इसीलिए ज़्यादातर जो रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर होते हैं वो इक्वेटोरियल के पास में होते हैं। अब हर कंट्री के बीच में से तो इक्वेटर गुजरती नहीं है, हर कॉन्टिनेंट के बीच में से तो इक्वेटर पास होती नहीं है। इसलिए क्या होता है कि ज़्यादातर ये कोशिश की जाती है कि जो इक्वेटर रीजन है उसके पास ही जो ज़्यादातर space launch, sorry rocket launching centre है वो यहाँ पर एस्टेब्लिश हो सके, क्योंकि इससे क्या होगा कि ग्रेविटेशनल फोर्स कम लगता है, जिसकी वजह से स्पेस में इन रॉकेट्स को सेंड करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। दूसरा कारण हमने ये डिस्कस किया कि किसी भी कॉन्टिनेंट की आप बात कर लीजिए, साउथ अमेरिका में हम देखते हैं, साउथ अमेरिका के मैप को आप व्यू करोगे तो यहाँ पर फ्रेंच गुयाना है, वहाँ पर लॉन्चिंग सेंटर है। हमारे इंडिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारे इंडिया में लॉन्चिंग सेंटर है जो रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर है। क्या कारण है? हमारी जो अर्थ है वो वेस्ट टू ईस्ट मूव होती है, ओके। किसी भी कंट्री का, किसी भी कॉन्टिनेंट का ईस्टर्न कोस्ट, ईस्टर्न कोस्ट मतलब, मतलब उसके ईस्ट पार्ट पे अगर हम यहाँ पर लैंड है तो यहाँ पर कोई क्या होगा, सी बॉडी होगी। हमें पता है कि वेस्ट टू ईस्ट हमारी अर्थ मूव करती है, तो जब हम ईस्टर्न कोस्ट से किसी भी रॉकेट को लॉन्च करेंगे तो उसकी वजह से एक तो उसको एक्स्ट्रा फोर्स मिलेगा, दूसरा, दूसरा क्या है, देखो एक तो हम यहाँ से लॉन्च करें जिसकी वजह से जो एक तरीके से कन्फ्लिक्ट देखने को मिले, एक हम यहाँ से लॉन्च करेंगे तो इसकी वजह से क्या होगा कि मान लो वो जो रॉकेट है वो एक तरीके से फेल भी हो गया, वो मिशन फेल भी हो गया, तो यहाँ से अगर हम लॉन्च करेंगे तो इसको एक्स्ट्रा पुश मिलेगा क्योंकि अर्थ का मूवमेंट वेस्ट टू ईस्ट हो रहा है, लेकिन उसकी वजह से अगर मिशन फेल होता है तो हमारा जो लैंड एरिया है वहाँ पर जाकर के ये जो, ये जो रॉकेट है वो गिर सकता है, जिसकी वजह से पॉपुलेशन को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन जब ईस्टर्न कोस्ट से हम इसको लॉन्च करते हैं तो अगर वो रॉकेट फेल भी हो जाता है तो वो जाकर के जो हमारा सी एरिया है, किसी भी एरिया में देख लीजिए, यहाँ पर अटलांटिक ओशन है जो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, तो अगर यहाँ से फेल भी हो जाता है तो वो रॉकेट जाकर के कहाँ गिरेगा, ओशियन वाले पार्ट में गिरेगा, जिसकी वजह से जो नुकसान है वो काफ़ी कम होता है।
इसीलिए जो भी लॉन्चिंग सेंटर है पूरे वर्ल्ड में वो ज़्यादातर इस एरिया में सिचुएटेड होते हैं और ईस्टर्न कोस्ट पे सिचुएटेड होते हैं, ताकि वहाँ पर ईस्टर्न कोस्ट मतलब उसके ईस्ट पार्ट पे सी वाला एरिया है, ताकि इस तरीके का अगर कन्फ्लिक्ट भी हो तो कोई भी परेशानी ना आए। तो ये हमने कुछ बेसिक फैक्ट्स देखे हैं ज्योग्राफी के जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जनरल अवेयरनेस के लिए आपको पता होना चाहिए। और आजकल हम देखते हैं कि प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इस तरीके के आने लग गए कि आप अपनी जनरल जो भी आपकी डेली लाइफ है उसमें कुछ भी आप इंसिडेंट देखते हो उसमें आपको पता होना चाहिए कि ये किसकी वजह से हो रहा है, साइंस की कौन सी टर्म यहाँ पर यूज़ की जा रही है जिसकी वजह से ये इंसिडेंट हो रहा है या ये सब कुछ इस तरीके से हो पा रहा है। तो आप जनरल अवेयरनेस के साथ में अगर आप स्टडी करते हो तो बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं वो आपके प्रीलिम्स में आप इजीली उनको टैकल कर पाते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर देखिए पेज नंबर 8 पर। पेज नंबर 8 पर अगर हम व्यू करें तो सबसे पहले तो यहाँ पर बीकानेर गुवाहाटी जो ट्रेन है उसका एक इशू देखने को मिला कि इसकी वजह से बहुत सारे जो पर्सन हैं उनकी डेथ होगी। 12 जो केस कोचेज जो हैं वो अपने ट्रैक से उतर करके जो अदर जो मतलब एक कंटेनर थे या फिर ट्रेन के जो अदर पार्ट थे उनके ऊपर एक तरीके से इंक्रीज हो गए या रीच हो गए, जिसकी वजह से यहाँ पर जो डेथ है वो देखने को मिली। इशू है, हमें पता है कि जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर कुछ डायरेक्शन देती है हर स्टेट को कि हमारी जो भी सेंटर की जो भी एक तरीके से प्रॉपर्टी है उसको आप मेंटेन करोगे। ओके, अब इसमें क्या इशू होता है ये सब कुछ तो अब जांच जो होगी उसमें रिजल्ट आएगा, लेकिन ये जो इशू है, ये जो प्रॉब्लम हुई है उससे बहुत सारे लोगों की जान चली गई। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो जल्लीकट्टू, जल्लीकट्टू पता है आपको, एक फेस्टिवल होता है साउथ में, तमिलनाडु में पोंगल फेस्टिवल, उस टाइम में एक गेम होता है, एक स्पोर्ट्स होता है जल्लीकट्टू। तो यहाँ पर जो 30 पीपल है वो जल्लीकट्टू के फर्स्ट डे ही इंजर्ड हो गई। अब जल्लीकट्टू से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स देखेंगे हम। देखो जल्लीकट्टू कुछ समय पहले काफ़ी न्यूज़ में भी था, इसको लेकर के बहुत सारे लोगों ने बोला था कि जो हमारे एनिमल्स हैं उनके खिलाफ में एक तरीके से उनको, अम, ह्यूमिलेट किया जाता है, मतलब उनको काफ़ी ज़्यादा जो उनके जो राइट्स हैं उनको एनक्रोच किया जाता है, उनको परेशान किया जाता है। उसको लेकर के ये सुप्रीम कोर्ट में भी डिस्कशन चला था कि जो जल्लीकट्टू स्पोर्ट्स है उसको बैन किया जाए। तो जल्लीकट्टू की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप मैप में यहाँ पर व्यू कीजिए। यहाँ पर देखो इस पिक्चर में आपको शो कर रखा है कि एक बाउंड्री के अंदर बहुत सारे पर्सन होते हैं और जो बुल होता है उसको यहाँ पर छोड़ दिया जाता है। उसमें क्या होता है कि ये जो बुल के जो हॉर्न है यहाँ पर एक फ्लैग बांधा जाता है। जो ये पर्सन है, ये जो बुल का जो हम्प होता है इस एरिया से इस बुल को अपने कंट्रोल में करने की कोशिश करते हैं और जो भी पर्सन इसको कंट्रोल में करके इसको शांत करके यहाँ पर जो भी यहाँ पर फ्लैग है या फिर कोइंस बांधे जाते हैं किसी किसी बुल के, उसको कंट्रोल करता है तो उसकी प्राइज मनी डिसाइड होती है और वो प्राइज मनी उस पर्सन को दी जाती है। ये होता है स्पोर्ट्स और इसको जो पोंगल फेस्टिवल होता है उस टाइम इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है।
अब यहाँ पर कुछ हमने इशू देखते हैं कि क्यों इसको लेकर के बोला गया था कि भाई इस स्पोर्ट को जो है बंद किया जाए। इसमें बोला जाता है कि ह्यूमन डेथ बहुत ज़्यादा होती है। अभी हमने डिस्कस किया कि थर्टी फर्स्ट डे वाले दिन ही थर्टी परसेंट इंजर्ड हो गए हैं। इसमें यह भी बोला जाता है कि जो एनिमल्स हैं उनका जो मैन हैंडलिंग प्रोसीजर है वो काफ़ी गलत होता है। एनिमल को इंटॉक्सिकेशन किया जाता है। बहुत जगह तो ऐसी जगह भी मतलब एक्सट्रीम लेवल पर जहाँ पर जल्लीकट्टू स्पोर्ट को ऑर्गेनाइज करवाया जाता है वहाँ पर ये बोला जाता है कि इन बुल्स को अल्कोहल कंज्यूम करवाया जाता है। इसके अलावा इनकी जो आइज़ होती है वहाँ पर रेड, रेड चिली या फिर चिली पेपर जो होते हैं वो रब किए जाते हैं, जिसकी वजह से जो इनमें एग्रेसिवनेस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है और जो लोग हैं वो स्पोर्ट्स को और ज़्यादा एक तरीके से मतलब विद इंटरेस्ट इसका इंक्रीज़ करने के लिए ये सारी जो एक्टिविटीज़ है वो करते हैं। लेकिन इसकी वजह से जो अदर इश्यूज अगर आप देखें ह्यूमन डेथ्स जो, डेथ्स जो हैं वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती हैं। लेकिन इसके फेवर में भी कुछ आर-, आर्ग्यूमेंट्स दिए जाते हैं जल्लीकट्टू के फेवर में, जैसे कि इसमें क्या होता है कि जो भी इसमें बुल की जो ब्रीड यूज़ की जाती है वो नेटिव ब्रीड होती है। तो इसमें बोला जाता है कि अगर आप इस, इस, इस स्पोर्ट को रेगुलर रखते हो तो इसकी वजह से जो हमारे बुल की जो नेटिव ब्रीड है उसको हम रेगुलर मेंटेन कर पाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में बुल का काफ़ी कम यूज़ होने लगा है। तो अगर आप किसी स्पोर्ट्स के लिए भी उन नेटिव बुल को आप अगर प्रिजर्व नहीं करोगे तो एक टाइम के बाद में जो हमारी नेटिव जो भी ब्रीड है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो सिर्फ मीट के लिए या किसी अदर सेक्टर के लिए ही इनका यूज़ किया जाता है। एग्रीकल्चर में इनका बिल्कुल बहुत ही कम यूज़ होने लग गया है। दूसरा अगर इसकी बात करें तो संगम ट-, जो टेक्स्ट है उसमें भी मतलब 400 से 100 B C E before Christ era के टाइम में जो तमिल क्लासिकल पीरियड था उस टाइम भी इस स्पोर्ट्स को खेला जाता था। उस टाइम भी जल्लीकट्टू जो स्पोर्ट्स है उसकी प्रैक्टिस की जाती थी, उसको भी सोसाइटी में रेगुलर ऑर्गेनाइज किया जाता था। तो ये बोला जाता है कि इसका कल्चरल सिग्निफिकेंस काफ़ी ज़्यादा पुराना है और इसी के ये फेवर में आर्ग्यूमेंट्स था, तो इसी के बेसिस पर इसको रेगुलर किया जाए। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि इसमें मैन और एनिमल के बीच में जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी कॉर्डियल होती है, इसीलिए इस स्पोर्ट्स को रेगुलर किया जाना चाहिए। तो हमारे प्रीलिम्स में अगर क्वेश्चन आएगा तो जल्लीकट्टू से रिलेटेड आपको फैक्ट्स देकर के पूछेंगे। मेंस में अगर पूछा जाए कि कौन-कौन से हमारे गेम्स जो हैं जीएस पेपर वन से रिलेटेड इसको पूछा जा सकता है, कौन-कौन से हमारे गेम्स हैं जिनके ऊपर बार-बार क्वेश्चंस भी उठते हैं, लेकिन उनके फेवर में कुछ ऐसे स्टेटमेंट दिए जाते हैं जिनके बेसिस पर जुडिशरी जो है भी वो भी उनको रेगुलर करने का आदेश देती है। तो उसमें आप जल्लीकट्टू का भी जो आंसर्स है उसमें लिख सकते हो जल्लीकट्टू के बारे में, या जो अदर हमारे गेम्स हैं, जैसे कि अभी हमने महाराष्ट्र में देखा कि महाराष्ट्र में बुलक कार्ट एक गेम होता है, उसको सुप्रीम कोर्ट ने इसको रेगुलर करने के आदेश दिए कि आप इसको रेगुलर कर सकते हो। उसमें भी इसी तरीके के आर्ग्यूमेंट्स दिए गए थे कि जो एनिमल्स हैं उनको नुकसान पहुंचाया जाता है, लेकिन फेवर में भी कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए गए और फिर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप उसको रेगुलर कर सकते हो। तो इस तरीके के जो गेम है वो मैन एंड एनिमल रिलेशनशिप को इंक्रीज करते हैं, ऐसा बोला जाता है।
Next important article page number 10 पर, यहाँ पर जो आर्टिकल है, फर्स्ट आर्टिकल है जो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, यहाँ देखिए ministry of environment and forest, इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिए हैं जो हमारी India state of forest report 2021 release की गई और इसमें बोला गया कि हमारे इंडिया में 2261 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो लास्ट 2019 में जब असेसमेंट हुआ उसके बाद में इतना एरिया जो है वो फॉरेस्ट कवर के रूप में इंक्रीज हो गया है। तो ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। अब हमें पता होना चाहिए कि total forest and tree cover जो है हमारे इंडिया में 80.9 मिलियन हेक्टेयर है, जो पूरे इंडिया का जो ज्योग्राफिकल एरिया है उसका 24.62% है। इसमें अगर हम बात करें तो 17 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हमारे इंडिया में ऐसी हैं जहां पर जो ट्री एरिया है, फॉरेस्ट कवर एरिया है, वो 33% से ज़्यादा है। अगर इसमें बात करें इस रिपोर्ट में तो टोटल जो इंक्रीज हुआ है उसमें से 1540 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो फॉरेस्ट कवर में इंक्रीज हुआ है और 721 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो ट्री कवर में इंक्रीज हुआ है। टॉप 3 स्टेट्स जहां पर सबसे ज़्यादा इंक्रीज हमें देखने को मिला तो उसमें आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा, उसके बाद तेलंगाना और उसके बाद में ओडिशा। अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश ऐसा एरिया है जहां पर लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है। यहाँ पर तो इंक्रीज हुआ है पिछले 2 साल में, लेकिन अगर ओवरऑल बात करें तो फॉरेस्ट कवर सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में एंड छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड महाराष्ट्र में। टॉप 5 स्टेट्स में जहां पर फॉरेस्ट कवर परसेंटेज में अगर हम बात करें तो मिजोरम में सबसे ज़्यादा, मतलब एरिया से अगर कंपैरिजन करोगे तो मिजोरम में सबसे ज़्यादा परसेंटेज में फॉरेस्ट कवर है, फिर अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर एंड नागालैंड। मैंग्रोव कवर की भी अगर हम बात करें तो वो भी इंक्रीज हुआ है हमारे इंडिया में 17 स्क्वायर किलोमीटर। ये आपको ध्यान में रखने हैं, इंपॉर्टेंट डाटा है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि किस तरीके से हम हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो उनमें उस क्वेश्चन में आप इसका भी यूज़ कर सकते हो कि देखो हम हमारे यहाँ पर जो एमिशन होता है उसको कर्व करने के लिए फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज कर रहे हैं। तो ये डाटा अगर आप इसमें इंक्लूड करते हो तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी हमने एक न्यूज़ डिस्कस की, उसमें यूएस में क्या होता है, मैरीलैंड मेडिकल कॉलेज जो है, मेडिकल स्कूल है यूएस में, वहाँ पर डॉक्टर्स ने मिल करके 7 जनवरी को एक पर्सन 57 ईयर ओल्ड मैन, उसमें जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग का जो हार्ट है उसको ट्रांसप्लांट किया गया। अब ये ऐसा हुआ यूएस में पहली बार, उसको लेकर के न्यूज़ बनाई जा रही है कि देखो पहली बार ऐसा विश्व में वर्ल्ड में ऐसा हुआ है। लेकिन हमारे इंडिया में 1997 में आसाम में ऐसे ही एक पिग का जो हार्ट है वो ट्रांसप्लांट किया गया था। ओके, धनीराम बरुआ एक कार्डियो थोरेसिक सर्जन थे जो सोनापुर, गुवाहाटी के पास में जो सोनापुर जगह है वहाँ पर बेस्ड थे। उन्होंने इसी तरीके से पिग के जो ऑर्गन्स हैं उनको ह्यूमन बॉडी में ट्रांसप्लांट किया था। हालांकि ये जो प्रोसीजर है इसको बोला जाता है जीनो ट्रांसप्लांटेशन। जीनो ट्रांसप्लांटेशन वो प्रोसेस होता है जिसमें जो डिफरेंट स्पीसीज के जो भी टिश्यूज हैं, ऑर्गन्स हैं, उनको अदर मेंबर्स में, अदर स्पीसीज जो मेंबर्स होते हैं उनमें ट्रांसप्लांट किया जाता है। हालांकि जो ये काम किया गया था उसमें वो सफल नहीं हो पाया था, सक्सीड नहीं हो पाए थे, उस पर्सन की बाद में डेथ हो गई थी। उसको लेकर के उनके ऊपर केसेस भी चला था कि ये जो भी आपने प्रोसीजर किया वो हमारे बहुत सारे एक्ट्स को वायलेट करता है। तो ये बताना चाह रहा है कि जो काम अब यूएस में अब किया गया है वो हमारे इंडिया में बहुत पहले कर दिया गया था। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो सियाचिन ग्लेशियर को लेकर के है। इस आर्टिकल में ये बोला गया है, हमारे जो आर्मी चीफ हैं जनरल मनोज नरवणे, उन्होंने ये बोला है कि सियाचिन ग्लेशियर को डीमिलिटराइज करना अभी प्रेजेंट टाइम में पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर जो सियाचिन ग्लेशियर जो वर्ड है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इससे रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं उनको हम व्यू कर लेते हैं। यहाँ देखिए, एक सेकेंड, देखो सबसे पहले आप मैप में इसको व्यू कीजिए। जो हमारा जम्मू एंड कश्मीर वाला जो पार्ट है वहाँ पर अभी आपको पता है कि प्रेजेंट टाइम में जम्मू एंड कश्मीर जो पहले स्टेट था उसको यूटी में बांट दिया गया, बाइफर्केट कर दिया गया 5 अगस्त 2019 को। तो प्रेजेंट टाइम में जो सियाचिन ग्लेशियर है वो लद्दाख यूटी में आता है। यहाँ पर पाकिस्तान और इंडिया के बीच में एक कन्फ्लिक्ट एरिया है और ये पीओके वाला एरिया है और यहाँ पर ये सियाचिन ग्लेशियर सिचुएटेड है, मतलब दोनों के बीच में जो लाइन है उसके लास्ट पार्ट में सियाचिन ग्लेशियर सिचुएटेड है। काराकोरम जो रेंज है उस काराकोरम रेंज का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर सियाचिन ग्लेशियर सिचुएटेड है। पूरे वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट बैटलफील्ड है और इसको कैप्चर करने के लिए 1984 में ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था ताकि इस एरिया को कैप्चर किया जा सके। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर के पूछा भी गया था एक बार UPSC प्रीलिम्स में क्वेश्चन भी आया था सियाचिन ग्लेशियर से रिलेटेड। यहाँ पर जो भी रिवर्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। नुब्रा एंड श्योक रिवर जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आपको यह पता होना चाहिए कि नुब्रा एंड श्योक रिवर जो है वो इंडस रिवर सिस्टम का पार्ट है या नहीं है। ओके, तो ये आपका क्वेश्चन है, आप मैप में इसको जाकर के व्यू करोगे और फिर नीचे कमेंट बॉक्स में यस एंड नो में इसका आंसर दोगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ देखिए, ये इंडिया और चाइना को लेकर के जो अब डिसएंगेजमेंट प्रोसीजर है उस पर दोबारा से टॉक्स चल रही है और इसमें इंडिया और चाइना जो है वो एग्री हुए हैं कि L A C line of actual control पर और भी ज़्यादा टॉक्स होंगी जाकि जो हमारे इशू हैं उनको हम सॉल्व कर सकें। Next important article foreign page से, यहाँ पर जो आर्टिकल है, यहाँ पर देखो सबको पता है कि हमारा neighbour country Sri Lanka present time में काफ़ी इकोनॉमिक क्राइसिस में है। तो इंडिया ने यहाँ पर श्रीलंका को हेल्प करने की कोशिश की है, उनको 5 मिलियन का एक तरीके से पहले भी हमने हेल्प करने की कोशिश की और प्रेजेंट टाइम में 400 मिलियन करेंसी स्वैप हमने उसको दिया है। अब एक करेंसी स्वैप और इसके अलावा यहाँ पर एक लाइन ऑफ क्रेडिट एक वर्ड यूज़ किया जा रहा है, इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। और करेंसी स्वैप, सबसे पहले करेंसी स्वैप की अगर हम बात करें तो करेंसी स्वैप में क्या होता है कि मान लो दो कंट्रीज़ के बीच में ऐसा एग्रीमेंट होता है जिसमें अगर आपको कुछ भी मनी का लेन देन करना है तो उसमें आपकी थर्ड कंट्री की जो करेंसी है उसको इन्वॉल्व नहीं किया जाता। मतलब मान लो आप इंपोर्ट कर रहे हो, एक्सपोर्ट कर रहे हो या कोई भी एक्सचेंज कर रहे हो, तो आप अपनी जो लोकल जो करेंसी है उसमें ये काम कर पाओगे। आपको जो थर्ड कंट्री जैसे कि यूएस की डॉलर, उस करेंसी में कोई भी ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है? लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है, ये एक तरीके का ग्रांट नहीं होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको दिया और आपको वापस देने की ज़रूरत नहीं। एक सॉफ्ट लोन होता है जिसमें कंसेशनल इंटरेस्ट रेट जो डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए प्रोवाइड किया गया था कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जिनके कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो उनको ये पैसा दिया जाता है और बाद में जो गवर्नमेंट है वो उसको रीपे भी करती है, लेकिन इसमें कुछ कंसेशनल इंटरेस्ट रेट जो है वो उसमें अप्लाई की जाती है। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो यूएस और चाइना को लेकर के है। यूएस ने चाइना, साउथ चाइना सी में जो अपना क्लेम करता है, अदर अदर यहाँ पर जो आइलैंड्स हैं या मैप के थ्रू व्यू कीजिए, ये साउथ चाइना पार्ट है। यहाँ पर इस एरिया में जो चाइना है वो क्लेम करता है इन सारे आइलैंड्स के ऊपर कि ये मेरे पार्ट है। नाइन डैश लाइन उन्होंने यहाँ पर कवर कर रखी है कि यहाँ पर जो भी आइलैंड्स हैं वो मेरे पार्ट है। लेकिन ये जो यहाँ पर जो अदर कंट्रीज़ हैं वो भी इस एरिया में अपना कवर करते हैं। इस एरिया को कवर करने का मेन कारण ये है कि यहाँ से बहुत सारा ट्रेड होता है। ट्रेड होने के अलावा यहाँ पर बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं जिनके ऊपर चाइना अपना क्लेम करना चाहता है। इसी की वजह से चाइना यहाँ पर इस तरीके की स्ट्रेटजी को फॉलो करता है। अब यूएस ने बोला है कि आपने जिन भी आइलैंड्स को यहाँ पर क्लेम किया है वो कम्प्लीटली आपके नहीं है। ओके, 1982 में जो लॉ की अगर हम बात करें, जो अनक्लोज लॉ एक तरीके से एक ट्रीटी साइन की गई थी जिसमें ये बोला गया था कि जो भी आपके आसपास में जो सी है उसको लेकर के भी कुछ लॉ बनाए गए थे कि उस लॉ के अकॉर्डिंग ही आप उस सी वाले एरिया को कैप्चर कर सकते हो या उसके ऊपर जो भी आपके जो राइट्स हैं उनको रेगुलर कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि कंप्लीटली एरिया को आप अपने अंडर डिक्लेयर कर लोगे, क्योंकि इस एरिया में जो अदर कंट्रीज़ हैं यहाँ पर साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज़ वो भी यहाँ पर इस क्लेम करती हैं कि ये जो पार्ट है वो हमारा भी है। तो इसको लेकर के यूएस ने बोला है कि कंप्लीटली चाइना का नहीं है और चाइना अगर ऐसा करता है तो इसकी वजह से इस एरिया में क्लैश भी हो सकता है। तो ये हमने द हिंदू की जो भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल है उनको डिस्कस किया। अब हम देख लेते हैं कि हमने कल telegram चैनल पर आपको एक मैसेज किया था कि जो भी एस्पायरेंट 2022 में अपना एग्जाम दे रहे हैं UPSC प्रीलिम्स का, उसके लिए हम एक इनिशिएटिव स्टार्ट कर सकते हैं। इनिशिएटिव में हम क्या करेंगे कि आप जैसे ही telegram चैनल को ज्वाइन करोगे आपको चैट का ऑप्शन दिखेगा, उसको जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर रेगुलर बेसिस पर वो सारे एस्पायरेंट जो 2022 का अपना अपना जो अटेम्प्ट है उसको दे रहे हैं, तो वो अपना रेगुलर अपना क्या करेंगे, जो भी टारगेट है अपने अपने हिसाब से, ऐसा नहीं है कि फिक्स है। मान लो कोई पर्सन जो है वो इस टाइम हिस्ट्री पढ़ रहा है, कोई पर्सन इस टाइम पॉलिटी स्टडी कर रहा है, तो अपने अपने हिसाब से आप अपना जो टारगेट है उसको राइट डाउन करोगे, आप उसको रेगुलर पोस्ट करोगे कि आज हमारा ये टारगेट है, हम इसको कंप्लीट करोगे। शाम को इवनिंग टाइम में आप उसको सबमिट करोगे, जब भी आप अपनी स्टडी कंप्लीट करते हो उस डे की, तो सबमिट करोगे कि कितना पार्ट इसका आपसे कवर हो पाया। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपको अपना एक पर्सनल रजिस्टर मेंटेन कीजिए। आप जो मतलब एक तरीके से टेक्नोलॉजी बेसिस पर, मतलब गूगल फॉर्मेट में, एक्सेल फॉर्मेट में भी अपनी जो सीट है उसको बना सकते हो। उसमें रेगुलर डेट वाइज एक तरफ, दूसरी तरफ अपना टारगेट और फिर लास्ट में कॉलम होगा जिसमें आपने कितना अचीवमेंट किया, मतलब इसमें अपना जो टारगेट लिया उसमें आपने कितना स्टडी किया। ये सारी चीज़ें जो है वो आपको इसमें स्टडी करके ये लिखना है। अब इसका बेनिफिट क्या होगा, क्योंकि आपको ये लगेगा कि प्रॉफिट क्या होने वाला है, क्यों हम अप्लाई करें अपनी स्टडी में ऐसा। वन मंथ के बाद में जब जैसे ही जनवरी 2022 कंप्लीट होता है, उसके बाद में जब आपने अपने उस रजिस्टर को आप ओवरव्यू करोगे तो उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपने जनवरी 2021 में कितना स्टडी किया, आपका सिलेबस जो है वो कितना कंप्लीट हो गया है और आपको कौन-कौन से पार्ट को अभी और ज़्यादा स्टडी करना है। इसके बेसिस पर। इसके अलावा मान लो आज डेट है 14 january, आपने एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ा कि जैसे नाटो के बारे में पढ़ा, ओपेक जो है, क्योंकि हमारे प्रीलिम्स में इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, तो उनके बारे में स्टडी की, तो उनको आपने राइट डाउन कर लिया वहाँ पर कि आज ओपेक के बारे में स्टडी की, नाटो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में स्टडी की, जो शार्क है उसके बारे में स्टडी की। तो इनको क्या करोगे, जब भी आप वन मंथ बाद में या फिफ्टीन डेज बाद में आप रिवाइज करोगे तो आपके पास में स्पेसिफिक पॉइंट होंगे कि हाँ इनको स्टडी किया था और इन सबको हमें क्या करना है, इस तरीके से इसको रिवाइज करना है। तो इस तरीके से जो आप अटेम्प्ट दे रहे हो 2022 में उसको आप रेगुलर कर सकते हो। तो जो भी पर्सन इंटरेस्टेड है वो चैट वाले ऑप्शन को ज्वाइन करना है, रेगुलर अपने टारगेट अपने हिसाब से आपको फिक्स करने हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि आपकी जो स्टडी है वो किस तरीके से चल रही है, आपको कितना स्टडी करना है, ये सब कुछ। इससे क्या होगा, आप एक जस्ट ए मेंटरशिप प्रोग्राम इसको मानिए, क्योंकि जब हम किसी दूसरे को अपने टारगेट जो है वो बताते हैं और उसको कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं तो उसमें जो हमारी जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि हमें लगता है कि हमें दूसरे को बताना है। खुद को अगर हम स्टडी करते रहते हैं तो उसमें थोड़ा सा लूपहोल ये आता है कि हमें ऐसा लगता है कि आज स्टडी नहीं हो पाई तो हम उसको क्विट भी कर देते हैं कि चलो कहीं नहीं कल स्टडी कर लेंगे। लेकिन जब आप किसी को अपना टारगेट बता रहे हो और रेगुलर उसमें आप सबमिट भी कर रहे हो कि रिजल्ट क्या दे रहे हो, तो उससे आपके ऊपर एक बर्डन रहता है और उससे जो आपकी स्टडी है वो और ज़्यादा एक तरीके से एफिशिएंस एफिशिएंट वे में आगे बढ़ सकती है।
तो ये हमारा एक इनिशिएटिव है छोटा सा, इसके बेसिस पर इसमें हम जो एक्स्ट्रा प्रीलिम्स के स्पेसिफिक, जैसे कि हम स्टार्ट करेंगे सितंबर 2021 से, उस सितंबर 2021, उसके बाद में अक्टूबर, ऐसे हर मंथ में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिनके ऊपर क्वेश्चंस बन सकते हैं प्रीलिम्स में, वो सारी चीज़ें वहाँ पर चैट में आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो आप उसको ज्वाइन कीजिए, ये आपके 2022 के अटेम्प्ट के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो अगर आप यहाँ तक आए हो, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.